Hello friends, Shubh Vastu में मैं रीटा जायसवाल आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको Overhead पानी की टंकी और Ground-level पानी की टंकी के बारे में जानकारी दूंगी। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फैमिली और फ्रेंड्स को मेरे चैनल के बारे में जरूर बताइए। फ्रेंड्स, Shubh Vastu चैनल मेरा एक प्रयास है Vastushastra के ज्ञान को सरल और आसान शब्दों में आप तक पहुंचाने का। अगर Vastushastra इस सब्जेक्ट में आप नए हो और इस सब्जेक्ट को स्टेप बाय स्टेप समझना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हुए मेरे प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए। फ्रेंड्स, पानी को स्टोर करने के लिए अक्सर हमारे घरों में अंडरग्राउंड पानी की टंकी, Overhead पानी की टंकी या फिर Ground-level पर पानी की टंकी होती है। Vastushastra में इन पानी की टंकियों के लिए अलग अलग दिशाएं दी गई है। अंडरग्राउंड पानी की टंकी को डिटेल में मैंने अपने एक प्रीवियस वीडियो में एक्सप्लेन किया है, जिसका लिंक ऊपर दिए हुए आई बटन में है। और इस वीडियो में हम Overhead और Ground-level पानी की टंकी के बारे में जानेंगे। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि Vastushastra के अनुसार Overhead और Ground-level पानी की टंकी के लिए सही दिशाएं कौन सी है। Overhead और Ground-level पानी की टंकी अगर सही दिशा में नहीं है तो इसे क्या दोष या defects हो सकता है और उनके लिए Vastu रेमेडी और टिप्स। सबसे पहले हम Overhead और Ground-level पानी की टंकी के लिए सही दिशा जान लेते हैं। फ्रेंड्स, North east यानी कि ईशान कोण में वाटर एलिमेंट यानी कि जल तत्व का प्रभाव होता है, इसीलिए ये सोचा जाता है कि पानी की टंकी को North east में होना चाहिए। पर यह नियम केवल अंडरग्राउंड वाटरटैंक के लिए ही लागू होता है। फ्रेंड्स, Overhead और Ground-level पानी की टंकी जिस दिशा में होते हैं उस दिशा में हैवीनेस यानी कि भारीपन क्रिएट होता है और Vastu के नियम अनुसार North east को खुला हुआ और हल्का होना चाहिए, इसीलिए ये दोनों पानी की टंकी को North east में नहीं होना चाहिए। तो फिर Overhead और Ground-level पानी की टंकी के लिए सही दिशा कौन सी है? इन दोनों पानी की टंकियों के लिए बेस्ट डायरेक्शन है west यानी कि पश्चिम की दिशा। इसका कारण यह है कि west डायरेक्शन के जो केयर टेकर है वो है वरुण देव, जो जल के देवता है। और Vastushastra के अनुसार south east, south, south west और west को बंद और हैवी होना चाहिए, इसीलिए Overhead और Ground-level पानी की टंकी को west की दिशा में अच्छा माना जाता है। फ्रेंड्स, west और southwest में भी ये दोनों पानी की टंकियां हो सकते हैं। अब हम जानते हैं कि अगर ये दोनों पानी की टंकी सही दिशा में नहीं होते हैं तो इससे क्या दोष या defects होता है। फ्रेंड्स, अगर Overhead या फिर Ground-level पानी की टंकी North, North east या east में होता है तो इनसे यहाँ पर हैवीनेस यानी कि भारीपन क्रिएट होता है।
जिससे हेल्थ इश्यूज, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स और बच्चों के एजुकेशन पर असर पड़ सकता है। south east यानी कि अग्निकोण में अगर Overhead या फिर Ground-level पानी की टंकी होते हैं तो इससे फायर रिलेटेड प्रॉब्लम्स होने की पॉसिबिलिटी होती है। शादी में प्रॉब्लम्स आ सकते हैं और कभी कभी कंसीव करने में भी प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। south और southwest में Overhead या फिर Ground-level पानी की टंकी आने से घर में अस्थिरता आ सकती है। फ्रेंड्स, ब्रह्मस्थान यानी कि घर के मध्य में कभी भी पानी की टंकी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये एक मेजर Vastu दोष है। अब हमने जान लिया कि ये पानी की टंकी अगर गलत दिशा में होते हैं तो इससे क्या दोष होता है। अब हम इनके लिए Vastu रेमेडी और टिप्स जान लेते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपके घर में Overhead या फिर Ground-level पानी की टंकी गलत दिशा में है, खास करके North east और ब्रह्मस्थान में है, तो इन्हें सही दिशा में यानी कि west या फिर west ऑफ southwest में शिफ्ट करना ही इसके लिए हंड्रेड परसेंट सोल्यूशन है। इसके अलावा अगर पानी की टंकी किसी और दिशा में है तो आपको ये Vastu रेमेडी करना है। रेमेडी में आपको आपके घर के या प्रॉपर्टी के southwest के दिशा में हेवीनेस यानी कि भारीपन क्रिएट करना है। ये आप heavy furniture, heavy construction, heavy पेड़ पौधे या हैवी चीजें रखकर कर सकते हैं। ये रेमेडी आपकी कुछ हद तक मदद कर सकती है। इस रेमेडी के साथ आपको ये Vastu tips को भी फॉलो करना है। फ्रेंड्स, आपके घर में Overhead water tank कभी भी बेडरूम या फिर किचन के एग्जैक्ट ऊपर नहीं होना चाहिए। अगर Overhead water tank bedroom के एग्जैक्ट ऊपर होता है तो टंकी की हैवीनेस से यहाँ पर सोने वाले लोग हमेशा स्ट्रेस में रहते हैं, डिस्टर्ब स्लीप और हेल्थ इश्यूज भी हो सकते हैं। किचन के ऊपर अगर Overhead water tank होता है तो इससे अग्नि के ऊपर जल आ जाता है, जिससे Vastu दोष निर्माण होता है। फ्रेंड्स, पानी की टंकी को हमेशा डेढ़ से दो फीट जमीन के ऊपर स्लैब पर होना चाहिए। पानी की टंकी में कभी भी किसी भी तरह का लीकेज नहीं होना चाहिए और ये टंकी हमेशा प्रॉपरली कवर्ड होनी चाहिए। पानी की टंकी को आपको रेगुलरली क्लीन कराना है और हो सके तो प्लास्टिक की पानी की टंकी को अवॉइड कीजिए। फ्रेंड्स, ये कुछ सिंपल Vastu tips और रेमेडी है Overhead और Ground-level पानी की टंकी के लिए। इस टॉपिक से रिलेटेड अगर आपके कोई और क्वेश्चन या क्वेरीज है या फिर आप कोई वीडियो सजेशन देना चाहते हैं तो प्लीज नीचे कमेंट में लिखिए। तब तक के लिए Shubh Vastu and happy living.